हेलो दोस्तों, आज की जो वीडियो मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, ये वीडियो आपके किचन के डेली रूटीन काम को बहुत ही हल्का करने वाली है, क्योंकि आज हम बनाएँगे घर में रखे दूध से बिल्कुल मार्केट जैसी उतनी टेस्टी fresh cream. और इस fresh cream का यूज़ आप केक को डेकोरेट करने में तो कर ही सकते हैं, इसका यूज़ आप सब्जी बनाने में, पुडिंग, आइसक्रीम, कस्टर्ड, गनाश, ऐसी कोई भी रेसिपी जिसमें आपको लगता है क्रीम का यूज़ करना है, आपको मार्केट से लेके आना है, आप इस क्रीम का यूज़ कर सकते हैं। बहुत बहुत टेस्टी रेसिपी बनती है। साथ ही साथ इससे जब आप केक को डेकोरेट करेंगे, केक इतना टेस्टी बनेगा, खाने वाले को पता नहीं चलेगा कि आपने इसे घर में रखे दूध से बनाया है या मार्केट की fresh cream लेके आए हैं। तो एकदम परफेक्ट 100% टेस्टी क्रीम कैसे बने उसके लिए वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। तो घर में रखे दूध से जो fresh cream बनेगी उसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर फुल क्रीम दूध। दूध अभी कच्चा है तो पहले हम अच्छे से दूध को बॉयल कर लेते हैं। दूध जितना गाढ़ा रहेगा आपकी क्रीम उतनी अच्छी बनेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब दूध में अच्छा सा उबाल आ जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। दूध को बॉयल करने के बाद में इसको हम ठंडा कर लेंगे ऐसे ही प्लेटफॉर्म पे। दूध ठंडा हो जाएगा फिर हम इसको रख देंगे फ्रिज में चिल्ड होने के लिए। दूध जितना ठंडा होगा आपकी जो क्रीम है उतनी अच्छी बनेगी। और यहाँ दूध को मैंने फ्रिज से निकाल लिया है, दूध एकदम ठंडा हो गया है। जितना ठंडा दूध होगा आपकी क्रीम उतनी अच्छी बनेगी। अब चाकू से किनारों से मलाई को अलग कर लेंगे। अब दूध में से मलाई को निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे जाली वाली छन्नी ली है ताकि जितना एक्स्ट्रा दूध हो निकल जाएगा, क्योंकि हम बनाएँगे मलाई से ही fresh cream और एकदम परफेक्ट तरीके से बनेगी बिना किसी फेलियर के। तो सारी मलाई को पहले हम अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारी मलाई को अलग कर लिया है, दूध को अलग कर लिया है। जितना एक्स्ट्रा दूध होगा वो भी निकाल देंगे। तो यहाँ पे हमारी एक दिन की जो मलाई है निकल आई है। अब इससे हम क्रीम कैसे बनाएँगे वो भी देख लेते हैं। इसको डाल देंगे एक बाउल में। अब यहाँ पे बात आती है कि हमें कितने दिन की मलाई से क्रीम बनाना होगा। तो आप लगभग तीन दिन की मलाई का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सर्दियों में सर्दियों में तीन दिन की मलाई, गर्मियों में दो दिन की मलाई। इससे ज़्यादा यूज़ करेंगे टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। क्रीम तो बन जाएगी लेकिन क्रीम में हल्की सी महक रहेगी, खटास रहेगी, फिर क्रीम का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा क्योंकि हम इसे खाएंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे ली है दो दिन की मलाई, एकदम ताज़ी मलाई है। ये देखिए हल्का सा मिला देंगे, फेंटना नहीं, बस हल्का सा मिलाना है। क्रीम बनाते समय एक बात का ये भी ध्यान रखिए, जो आपकी क्रीम है वो बहुत गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, इस तरह हल्की लूज़ होनी चाहिए। अगर बहुत गाढ़ी होगी तो आप इसमें से क्रीम को और फैट को अलग नहीं कर पाएंगे, क्रीम में ही फैट मिक्स हो जाएगा, फिर आप फेंटेंगे तो क्रीम फट जाएगी। छोटी-छोटी सी बातें होती हैं, उन्हीं को फॉलो कर लेंगे, क्रीम आराम से बन जाएगी। अब क्रीम बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है, इसको रख देंगे हम जाली वाली छन्नी ताकि क्रीम आराम से निकल जाए, हमें कोई मेहनत ना करनी पड़े।
सारी मलाई को डाल देंगे जाली के ऊपर। आपके पास टाइम है तो आप ऐसे छोड़ दीजिए, क्रीम नीचे निकल जाएगी और फैट जो है वो ऊपर रह जाएगा। लेकिन मेरे पास टाइम नहीं इस टाइम पे, तो हम क्या करेंगे, चम्मच से ही हल्का हल्का हिलाते हुए क्रीम को अलग कर लेंगे। लेकिन यहाँ आपको ध्यान देना है, मैं बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से कर रही हूँ, हमें रब नहीं करना है। रब करेंगे तो फैट भी छन जाएगा, फिर आप फेंटेंगे तो मिनटों में ही फिर जो क्रीम है वो फट जाएगी। तो हल्के हल्के हाथों से करेंगे, ये देखिए। और बहुत देर तक नहीं करना है, जितना आराम से निकल जा रहा है उतना निकालिएगा। एक एक बूंद टपके वैसे मत निकालिएगा प्लीज़, बस हल्का हल्का जब गिरे तो छोड़ दीजिएगा। तो अभी आप देखिए बहुत सारा फैट छन्नी के ऊपर है, अभी गिर रहा है, लेकिन हम उसका यूज़ नहीं करेंगे। ज़्यादा छानेंगे तो जो फैट है वो छन जाएगा, क्रीम भी फट जाएगी, ख़राब हो जाएगी फिर। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये जो मलाई का फैट है इसको हम हटा देंगे। इसका यूज़ आप घी बनाने में कर सकते हैं, लेकिन अब छानेंगे तो फैट आ जाएगा इसके अंदर। तो क्रीम को हम यूज़ करेंगे, फैट को हम हटा देंगे। आई होप आपको ये सिंपल रेसिपी पसंद आ रही होगी जो मैं आपको टिप्स शेयर कर रही हूँ। अभी जो क्रीम है देखिए बहुत ही लिक्विड ही है, इसको हम हल्का सा मिला देते हैं। हमेशा हम केक तो डेकोरेट करते नहीं हैं, लेकिन सब्जी तो हमेशा बनाते हैं, चाहे पालक पनीर हो, मटर पनीर हो, शाही कोफ्ता हो, ऐसी कोई रेसिपी जिसमें आप क्रीम का यूज़ करते ही हैं, तो ऐसे में आप ये क्रीम यूज़ कर सकते हैं। मैं अपनी सारी रेसिपी में ऐसी क्रीम को छान के यूज़ करती हूँ, सब्जी बनाने में, पुडिंग बनाने में, आइसक्रीम बनाने में, जो आपको बहुत पसंद आती है। तो आप बेकार में मार्केट की महँगी महँगी क्रीम लेके आते हैं। तो यहाँ पे बिना फेंटे आप इस तरह से क्रीम का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डेजर्ट में, आइसक्रीम में क्रीम हल्की गाढ़ी होती तभी यूज़ करते हैं। तो आप क्रीम को थोड़ा फेंट लीजिएगा मैक्सिमम दो तीन मिनट के लिए, ताकि क्रीम हल्की फ्लफ़ी, हल्की लाइट सी हो जाए, फिर उसका यूज़ करेंगे। या जैसे मन चाहे स्टेप बाय स्टेप आप फेंटेंगे तो वो गाढ़ी होती जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो मिनट के लिए ही फेंटा है ताकि क्रीम हल्की सी फ्लफ़ी हो जाए। ये देखिए अब इस क्रीम का यूज़ आप पुडिंग में, गनाश बनाने में, आइसक्रीम में यूज़ कर सकते हैं। या किसी चीज़ के ऊपर डेकोरेट करना है तो ये जो क्रीम है हल्की थिक है तो आराम से डेकोरेशन हो जाएगी। और बहुत बहुत टेस्टी क्रीम बनती है, इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा। बस ध्यान रखिएगा आप बहुत दिन की मलाई का यूज़ मत करिएगा, उससे टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पे दो स्टेप मैंने बता दिया आपको। अब हम बनाएंगे क्रीम केक पे डेकोरेट करने के लिए। और केक के ऊपर जो लगने वाली क्रीम होती है जिससे हम केक को डेकोरेट करते हैं वो बहुत ही हैवी होती है, तो उसको फेंटने में 10 से 12 मिनट का समय आराम से लग जाएगा। इस बात का ध्यान रखिए बस आप कि क्रीम आपकी ठंडी होनी चाहिए, गर्म नहीं होनी चाहिए। अच्छे से फेंट लेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक बीटर है तो प्लीज़ उसी से फेंटिएगा, बहुत टाइम नहीं लगेगा, मैक्सिमम दो मिनट लगेगा। लेकिन मिक्सी का यूज़ मत करिएगा, मिक्सी में जो क्रीम है फट के बटर बन जाएगा। अच्छे से फेंट लेते हैं।
और यहाँ लगातार 10 से 12 मिनट मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया। आप देख सकते हैं जो क्रीम है कितनी लाइट, कितनी फ्लफ़ी हो गई है। और ये कोई चेंज क्रीम नहीं है, मैंने मलाई से ही बनाई है। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं क्रीम में, आपने क्रीम को चेंज कर लिया। बिल्कुल नहीं चेंज किया है, वही क्रीम है। आप यकीन मानिए, जैसे मैं आपको बता रही हूँ वैसे ही फेंटेंगे तो आपकी भी क्रीम एकदम फ्लफ़ी बनेगी, ऐसी ही बनने वाली है। आप अपना दिमाग लगाते हैं, चेंज करते हैं, कुछ ऊपर नीचे करते हैं, फिर क्रीम जो है वो ख़राब हो जाती है आपकी, ख़राब हो जाएगी, वेस्ट हो जाएगी तो अच्छा नहीं लगता है। तो वीडियो को अच्छे से देखिए, स्किप मत करिएगा। जिन जिन चीज़ों को मैंने आपको बताया है फॉलो करने के लिए फॉलो कर लीजिएगा, आपकी क्रीम ऐसी ही बनेगी। लेकिन इतना फेंटने के बाद आप मत फेंटिएगा कि आपकी क्रीम और फ्लफ़ी हो जाए। जब आपको इस तरह दिखने लगे आप फेंटना बंद कर दीजिएगा। और इसके बाद हम इसको रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए। और यहाँ जो क्रीम है ये बिल्कुल फीकी है, तो आप इसमें मन चाहे तरीके से चीनी डाल सकते हैं, कंडेंस मिल्क डाल सकते हैं, शुगर फ्री डाल सकते हैं, जैसे भी मन चाहे आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मुझे अभी क्रीम की ज़रूरत नहीं है तो मैंने यहाँ पे भी कुछ भी नहीं ऐड किया है। मैं जब मन चाहे इसको यूज़ कर लूँगी। दो दिन तक ये क्रीम फ्रिज में चल जाएगी आराम से, गर्मी में फ्रीज़र में, गर, सर्दियों में फ्रिज में आराम से यूज़ करिएगा। जब मन चाहे इसमें आप फ्लेवर डाल दीजिए, एसेंस डाल दीजिए और अपने केक पे डेकोरेट कर लीजिए दो दिन तक। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक करिएगा, साथ में इस वीडियो को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप यकीन मानिए आपकी जो क्रीम है ऐसी बनेगी, इतनी परफेक्ट बनने वाली है। अगर आपकी कोई इंक्वायरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करके अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ में शेयर करिएगा कि आपने ट्राई किया, आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए मिलते हैं ऐसी इजी हेल्दी टेस्टी रेसिपी के साथ में। अभी के लिए take care and bye bye. आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.